हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप लोग? सो आप सबका Legendary Physics बाय Nawaz के इस धमाकेदार प्लेटफॉर्म पे स्वागत है गाइस। सो आज हम लोग एपिसोड नंबर वन लेके आ गए, nuclear model. एक नया चैप्टर है ऑब्वियसली BscPhysics के पॉइंट ऑफ व्यू से। आपका जो इससे पहले वाला चैप्टर था वो था जनरल प्रॉपर्टीज ऑफ न्यूक्लियाई, और इसका हम लोग, अ, प्लेलिस्ट में आप जाके इसका लिंक देख सकते हैं। हम वन शॉट में दो पार्ट बनाए हैं इसका और इसको कंप्लीट कर दिए, ठीक है। प्लेलिस्ट में आपको इसका लिंक मिल जाएगा जनरल प्रॉपर्टीज ऑफ न्यूक्लियाई, इससे पहले वाला चैप्टर का। अभी हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, इसका एपिसोड नंबर वन है BscPhysics के पॉइंट ऑफ व्यू से। अच्छा हाँ, अगर आप इस चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप इसको सब्सक्राइब करके धमाका कर सकते हैं। <laughs> तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो। और अगर आपको इस लेक्चर का, इस लेक्चर में हम जो भी आपको इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं nuclear model का, थोड़ा सा समझते हैं हम लोग की ओरिजिन क्यों हुआ, इसलिए इस छोटा सा वीडियो में आपको वो हम बताएँगे। और अगर इस लेक्चर का आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए, मेरा ये खूबसूरत हाथ से लिखा हुआ नोट्स चाहिए, तो आप Telegram channel Legendary Physics Nawaz में जा करके इस वाले लेक्चर का पीडीएफ नोट्स, मेरा खूबसूरत हाथ से लिखा हुआ नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं और डिस्कशन करते हैं पहले हम लोग कि भाई nuclear model है क्या। तो इसको हम आपको बहुत आसान एग्जांपल से समझाएँगे, कोई बहुत भारी नहीं है भाई, लेकिन समझना इंपॉर्टेंट है कि चैप्टर आखिर पढ़ किस लिए रहे हैं। नहीं तो हम डायरेक्ट यहाँ पर लिक्विड ड्रॉप मॉडल से भी स्टार्ट कर सकते थे, लेकिन पहले आपको हम समझाएँगे, इसका फील देंगे कि क्यों आखिर ये nuclear model पढ़ना है और इसमें ऐसा क्या है भाई। आइए समझते हैं। तो आप हमको लगता है कि ट्वेल्थ क्लास में <clears throat> ये एपिसोड नंबर वन है। हाँ सर पता चल गया सर, एपिसोड नंबर वन है। तो आप ट्वेल्थ क्लास में <clears throat> इसके बारे में पढ़ चुके होंगे ट्वेल्थ क्लास में, किसके बारे, एटम के बारे। तो एटम का बहुत सारा वेरियस मॉडल्स के बारे में पढ़ते हैं। एटम का मॉडल होता है ना बहुत सारा, कौन कौन सा, आइए यहाँ पर पहले उसको लिखते हैं हम लोग। एटम का बहुत सारा मॉडल के बारे ट्वेल्थ क्लास में पढ़ चुके होते हैं कि भाई एटम का कैसा शेप होता होगा, कैसा स्ट्रक्चर होता होगा, वगैरह वगैरह। तो उसके बारे में आप पढ़े थे ट्वेल्थ में, ठीक है, कि एटम के अंदर न्यूक्लियस होता है, दिस दैट, जो भी चीज़ आप पढ़े हैं तो आपको याद होगा, है ना सर। याद तो सर कुछ नहीं है सर, चुभता है सर आप ट्वेल्थ का नाम लेते हैं तो, कोई बात नहीं भाई। तो एटम्स के अंदर <clears throat> आप तीन टाइप के ऐसे जनरली मॉडल पढ़े थे जनरली। कौन कौन सा तीन टाइप का? पहला जो मॉडल था वो था J J Thomson model, J J Thomson model, J J Thomson model, J J Thomson model of atom, जिसमें कि कुछ गलत गलत बात मालूम चला था, वो सब आपको पता है। उसके बाद आया था रदरफोर्ड भाई का मॉडल, सर रदरफोर्ड्स मॉडल है ना, लेकिन ये भी किसके लिए था, एटम के लिए। ये किस बारे में बताया था कि एटम के अंदर, आइटम के अंदर, एटम के अंदर, एटम के अंदर, एटम के अंदर शेल कैसे होता है, न्यूक्लियस होता है, और न्यूक्लियस के बारे में बताया था। और वो बोला था कि लेकिन एक चीज़ गलत बोल दिया था वो कि बहुत सारा सेल होता है कंटिन्यूअस, मतलब वो कहा था कि गैप्स नहीं होता है, यहाँ पर कंटिन्यूअस शेल होता है, ठीक है, बहुत सारा लगातार शेल। लेकिन आपको पता है कि के के बाद एल आता है, एम आता है, एन आता है, तो ये सब बात कौन बताया कि के सेल के बाद एल आता है, एम आता है, एन आता है, ये सब बताया नया साइंटिस्ट। नया साइंटिस्ट सर, हाँ, बोर्स एटॉमिक मॉडल पढ़े होंगे आप, बोर्स एटॉमिक मॉडल। इसमें हम लोग को ये मालूम चलता है कि ऐसा नहीं होता है स्ट्रक्चर न्यूक्लियस का। न्यूक्लियस होता है, इसके अगल बगल शेल्स होता है, लेकिन डिस ये कंटिन्यूअस सेल नहीं होता, लगातार नहीं होता है सेल, डिस्क्रीट होता है। मतलब के होता है, एल होता है, एम होता है, एन होता है, ठीक है। तो ये बात बताया था बोर। मतलब ये किसका डिस्कवरी किया था? न्यूक्लियस का डिस्कवरी के लिए जाना जाता है। और ये जो बोर है ये किसके लिए डिस्क-, किसका डिस्कवरी के लिए जाना जाता है? ये जो शेल्स है, के एल एम एन शेल, उसका डिस्कवरी के लिए जाना जाता है। तो खैर ये जे जे थॉम्सन तो खैर उसका तो अलग बात है। तो ये सब सब लोग एटम के बारे में थ्योरी दिया था। ये तो कह रहा था कि जो आइटम होता है, आइटम वो ऐसा नहीं होता, आइटम तो कैसा होता है? इसके हिसाब से आइटम एक तरबूज के जैसा होता है। आइटम में ढेर सारा, जैसे तरबूज का बीजा होता है ना, तो तरबूज का बीजा के जैसा इलेक्ट्रॉन आइटम में लगा होता है, और जो बाकी का बचा हुआ पार्ट है उसमें प्लस चार्ज होता है। ऐसा कौन बताया था? जय जय भैया, जय जय थॉम्सन। तो आपको ये सब पता होगा। <clears throat> तो ये तीन अलग अलग टाइप का न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर है, दिख रहा होगा आपको कैमरा में, बहुत खूबसूरती से दिख रहा है, बहुत मजा आ गया। तो ये तो भाई एटम के बारे हुआ, यहां तक बहुत मजा आया। अब ऐसा ही हम लोग सोचे ये तो सारा भाई एटम के बारे था, और आपको पता है कि एटम के अंदर, एटम का जो शेल होता है उसमें कौन होता है? इलेक्ट्रॉन। तो इसका मॉडल को ऐसे प्रेफर किया गया था, बाद में भी और मॉडल आया this that, वो सबके बारे में हम लोग बात नहीं करेंगे। और भी एटम का मॉडल आया, बोर का भी मॉडल में बहुत सारा कमी था, वो सब बाद में वो सब छोड़ दी। एटम का जनरली तीन मॉडल आप पढ़े हैं, बोर का मॉडल ऐसे सबसे ठीक ठाक माना जाता है इन सब में से। खैर फिर हम लोग अब, अब हम ना थोड़ा अंदर जा रहे हैं। ये था एटॉमिक मॉडल्स, ये था एटम का मॉडल्स है ना, ये था एटम का मॉडल्स, ये एटम का मॉडल्स के बारे में आपको जानकारी दी है। अब हम लोग ना न्यूक्लियस के अंदर, न्यूक्लियस का मॉडल, मतलब सर क्या कहना चाह रहे हैं, मतलब ये जो न्यूक्लियस है इसके अंदर आपको पता है दो लोग होता है, इसलिए हम कह रहे हैं जनरल प्रॉपर्टीज ऑफ न्यूक्लियाई देख लीजिए, उसका आपको लिंक तो डिस्क्रिप्शन में नहीं डाल पाएंगे, उसका आपको प्लेलिस्ट में वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। तो ये जो हम्म, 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 तार फंस रहा है नीचे, ही, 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 निकल गया। तो आपको पता होगा कि ये जो शेल होता है इसके अंदर दो लोग होता है सर, दो लोग कौन कौन, न्यूट्रॉन होता है और प्रोटॉन होता है। ये न्यूट्रॉन और प्रोटॉन मिलके ही यहाँ पर शेल को कंस्टिट्यूट करता है। हम्म, अच्छा, हम लोग एक बढ़िया एलिमेंट लेते हैं यहाँ पर, यूरेनियम ले लेते हैं। यूरेनियम का एटॉमिक नंबर 92 होता है और इसका मास नंबर होता है 235। तो आप देख सकते हैं ये जो मास नंबर है वो किसको कंस्टिट्यूट कर रहा होगा, इलेक्ट्रॉन्स को। और ये जो आपको सॉरी जो एटॉमिक नंबर है वो इलेक्ट्रॉन को कंस्टिट्यूट कर रहा होगा। और ये जो ऊपर में हम लोग लिखते हैं 235, ये न्यूट्रॉन और प्रोटॉन दोनों को जोड़ के आ रहा होगा। तो ये किसका पार्ट हुआ, मतलब कि ये हुआ सर न्यूक्लियस का पार्ट। तो न्यूक्लियस में इतना लोग होता है 235, और ये तो बहुत कम है। तो इसलिए जो इलेक्ट्रॉन का शेल है उसको बताना बहुत आसान था। लेकिन आपको पता है, आपको पता है, आपको पता है न्यूक्लियस के अंदर भी सेल होता है। सर क्या बात कर रहे हैं, हाँ बिल्कुल सही बोल रहे हैं, न्यूक्लियस के अंदर भी सेल होता है। सर का लाइट बुझ गया, कोई बात नहीं, न्यूक्लियस के अंदर भी सेल होता है। सर क्या बात कर रहे हैं, न्यूक्लियस के अंदर सेल? हाँ इसी चीज को इस चैप्टर के अंदर पढ़ना है, इसीलिए टॉपिक का नाम है nuclear model. मतलब न्यूक्लियस के अंदर भी शेल्स होता है। अच्छा, मतलब सर ये जो हम लोग न्यूट्रॉन प्रोटॉन को ऐसे प्लस से दिखाते हैं, न्यूक्लियस को वैसा नहीं होता? नहीं, वैसा नहीं होता है, न्यूक्लियस के अंदर भी शेल होता है। अच्छा अच्छा अच्छा, मतलब कुछ सिनेरियो ऐसा रहेगा कि जैसे ये न्यूक्लियस है, हम्म, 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 ये जो न्यूक्लियस है इसको जूम करके हम लोग देखेंगे, न्यूक्लियस को जूम करके देखेंगे तो जूम करके देखने से न्यूक्लियस के अंदर भी सेल होगा। अच्छा सर, मतलब ऐसे सेल होगा, ये न्यूक्लियस के अंदर ऐसा सेल होगा? नहीं, कोई कंफर्मेशन नहीं है। सर कंफर्मेशन क्यों नहीं है? सर इसमें कंफर्मेशन है। हाँ इसमें कंफर्मेशन है, इसमें कंफर्मेशन है, एक्सपेरिमेंटली भी ये प्रूव किया गया है कि इलेक्ट्रॉन यही होता है। लेकिन न्यूक्लियस के अंदर शेल में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन शेल में घूमता है। हम्म, लेकिन कैसा सेल होता है कि क्या स्ट्रक्चर होता है न्यूक्लियस का, इसको प्रेडिक्ट कर पाना असंभव है, इंपॉसिबल। क्यों इंपॉसिबल है ये सब हम बताएँगे, लेकिन ये चीज पता है, पक्का पता चल गया है, थोड़ा बहुत एक्सपेरिमेंट से ये बात मतलब फील हुआ है कि न्यूक्लियस के अंदर भी शेल होता है, इसीलिए न्यूक्लियस के लिए भी मॉडल प्रपोज किया गया है। हम्म, और बोर भी न्यूक्लियस के लिए कुछ ना कुछ मॉडल प्रपोज किया था। अब हम लोग उस बारे में बात करेंगे कि बोर, बोर सिर्फ एटम का तो शेल के बारे में बताया बताया, न्यूक्लियस के अंदर शेल होता है उसके बारे में भी थोड़ा थोड़ा डिस्कशन किया था। हम लोग को तीन मेजर, जैसे इसका तीन मॉडल होता है न्यूक्लियर एटम का, वैसे ही न्यूक्लियस का भी तीन मॉडल का डिस्कवरी आया था, उसी में से तीन मॉडल हम लोग का कोर्स में है। मतलब nuclear model के बारे में पढ़ना है। हम इधर का लाइट दो मिनट जला लेते हैं, उसके बाद आपसे आगे बात करेंगे। हम्म, तो हम कह रहे थे कि न्यूक्लियस का भी मॉडल होता है, न्यूक्लियस के अंदर भी सेल होता है। तो <clears throat> आइए हम लोग थोड़ा देखते हैं पहले कि पहले इसको लिखते हैं, ये आप तो लिख लिए होंगे है ना, लिखना है भाई साइड में, ठीक है, लिख लिया लिख लिया, ओके चल मिटा देते हैं इसको, ठीक है। अब हम आपको बताते हैं कि न्यूक्लियस का बारे कैसे प्रपोज किया गया। जैसे इसका तीन होता है, वैसे ही हम लोग यहाँ पर न्यूक्लियस का देखेंगे, वैसे ही आपका nuclear model होता है। आपको समझ में आया कि जो चैप्टर है उसका नाम nuclear model कैसे है, क्योंकि न्यूक्लियस का भी न्यूक्लियस का भी मॉडल बनाया गया। मॉडल का मतलब होता है अलग अलग जो टाइप का शेल का प्रपोजल अलग अलग साइंटिस्ट देता है। तो इसके अंदर तीन मॉडल्स बनाया गया। इसका भी मेजरली, मतलब ऐसे तो बहुत सारा मॉडल प्रपोज किया, लेकिन मेजरली आपको तीन पढ़ना है। पहला है आपका लिक्विड ड्रॉप मॉडल। सर ये लिक्विड ड्रॉप मॉडल न्यूक्लियस का है? हाँ, न्यूक्लियस के लिए लिक्विड ड्रॉप मॉडल। इसमें कुछ लिक्विड ड्रॉप जो होता है आप जो पढ़ते हैं फिजिक्स में उससे कंपेयर। दूसरा जो आपका होता है फर्मी गैस मॉडल, डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग सारा, Fermi gas model, Fermi gas model. और तीसरा है आपका, आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। हाँ सर बता देंगे सर, आपको एकदम अपना जो ये है, आपका जो फीडबैक है, फीडबैक आपको कमेंट सेक्शन में देना है, नहीं तो हम लोग को कैसे मालूम चलेगा कि आप हम लोग से कितना प्यार करते हैं। हाँ, <laughs> तो ये फर्मी गैस मॉडल। और तीसरा एक और होता है फर्मी गैस मॉडल के बाद <clears throat> एक और आपको पढ़ना है जिसको हम लोग बोलते हैं शेल मॉडल। शेल मॉडल। तो ये तीन आपको पढ़ना है डिटेल में एकदम, liquid drop model, Fermi gas model. Exam की बात की जाए तो ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब ये जो था ये न्यूक्लियस के अंदर, न्यूक्लियस के अंदर न्यूट्रॉन प्रोटॉन कैसे अरेंज रहता होगा उसके बारे में अभी तक तो समझ गए होंगे, लेकिन हम अभी तक बोल रहे हैं कि ये चीज प्रेडिक्ट करना इंपॉसिबल है। ये तीनों मॉडल पूरे तरीके से इस बात का जानकारी नहीं देता है कि आखिर सही में सही से प्रेडिक्ट कर ही नहीं सकता है ये लोग, इम्पॉसिबल है। सर क्यों इम्पॉसिबल है? सर इसका पॉसिबल है, हाँ इसका तो पॉसिबल हो चुका है, एक्सपेरिमेंटली प्रूफ भी हो गया ये एटम का, लेकिन न्यूक्लियस के अंदर आपको, आपको बताया अभी 235 उस, उसके अंदर लोग हैं, 235 मतलब यूरेनियम का अगर एग्जांपल ले तो हम 235 है, तो 235 लोग कैसे अलाइंड होगा, इसको थोड़ा सा स्क्रॉडिंगर वेव इक्वेशन से निकाल के निकालना थोड़ा इंपॉसिबल है। स्क्रॉडिंगर वेव इक्वेशन इतना इतना लोगों के लिए, इतना मेनी पार्टिकल सिस्टम के लिए 235 235 लोग के लिए निकालना थोड़ा मुश्किल है। इसलिए एग्जैक्टली, इसलिए एग्जैक्टली न्यूक्लियर का स्ट्रक्चर कैसा होगा ये जानना इंपॉसिबल है। एक और कमी है इसके साथ साथ, दो दो दिक्कत है, दो प्रॉब्लम, ये तो हम आपको एक प्रॉब्लम बताए, दो प्रॉब्लम है। आइए पहले एक एक करके सबको लिखते हैं सारी बातों को, उसके बाद यहाँ डिस्कस करेंगे। रात का बज रहा है बारह और यहाँ कुत्ता लोग भाव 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 भूख रहा है और हम आपको पढ़ा रहे हैं nuclear, nuclear model, nuclear model. रात का बज रहा है बारह। अच्छा सर, और बताइए <clears throat> क्या चल रहा है जीवन में, कमेंट करके जाइए जीवन कैसा चल रहा है आपका, मज़ा आ रहा है कि नहीं मज़ा आ रहा है। प्रॉब्लम आते रहेगा जाते रहेगा, पैसा भी आते रहेगा जाते रहेगा, लेकिन लाइफ बढ़िया चलते रहना चाहिए। और जो भी आपको करना है आप उसका वेट मत करिए भाई, जैसे आपको जो मन में आए करते जाइए, और पढ़ाई भी मत करिए। पढ़ाई में क्या रखा है, हैं सर <laughs> मजाक कर रहे हैं, पढ़ाई करना है भाई बहुत अच्छे से, ठीक है, पढ़ाई करना है बहुत अच्छे से करना है, और जीवन में सबसे आगे निकलना तो ज़रूरी नहीं सबसे, लेकिन अपने आप से कंपटीशन होना चाहिए। हम्म, ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं। बहुत मोटिवेशन हो गया आज के लिए, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन हो गया, माय गॉड। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं यहाँ पर न्यूक्लियर मॉडल के बारे में। तो यहाँ पर आपको कुछ पॉइंट्स अभी बताएंगे न्यूक्लियर मॉडल के बारे में, <clears throat> मतलब न्यूक्लियस का मॉडल के बारे में थोड़ा सा डेप्थ में डिस्कशन। पहला पॉइंट हम लोग लिखते हैं यहाँ से, बहुत बहुत आवाज़ आ रहा है भाई, पहले गेट बंद कर ले हम। हम्म, तो न्यूक्लियर मॉडल के बारे में पहला पॉइंट हम आपको ये बताना चाहते हैं कि <clears throat> the neutrons and protons, the neutrons and protons inside, inside the nucleus, inside the nucleus are bounded, are bounded, bounded मतलब कि जोड़े हुआ है, bounded by strong nuclear force. आपको पता है ना न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियर फोर्स। और ये न्यूक्लियर फोर्स का नेचर कैसा है आपको पता है। ये न्यूक्लियर फोर्स जो, जैसे कि आपको पता है कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है उसमें ग्रेविटॉन्स का लेन देन होता है, वैसे ही जो न्यूक्लियर फोर्स होता है उसमें मेसॉन्स का लेन देन होता है। इसी से एक चीज़ आता है पियोन। पियोन और मेसॉन्स एक ही पार्टिकल है। ये सब एक साइंटिस्ट था, है ना, एक साइंटिस्ट था, वाई से नाम है उसका, तो वो जो साइंटिस्ट था वही ये सब प्रेडिक्ट किया था कि न्यूक्लियस के अंदर कौन सा फोर्स लगता है। लेकिन एक बात हम आपको बताना चाहते हैं, जैसे आपको पता होगा कि जो शेल होता है, आपको, आपको ना ये बात समझिए पहले कि क्यों आखिर जो एटम, एटम के अंदर जो चार शेल है के एल एम एन, उसको मतलब कि एक्सेप्ट कर लिए हम लोग, लेकिन न्यूक्लियस के अंदर कौन सा मॉडल उसमें हंड्रेड परसेंट एप्लीकेबल है। न्यूक्लियस का मॉडल को क्यों हम लोग तीन, तीन, तीन मॉडल तो न्यूक्लियस का भी है, तो उसको क्यों नहीं हम लोग एक एक्सेप्ट करके चल रहे हैं। मजबूरी है हम लोग का, शौक नहीं है। क्यों, मज-, क्या मजबूरी है?
मजबूरी ये है ना कि न्यूक्लियस के अंदर आपको पता है कि कौन सा फोर्स लग रहा है, न्यूक्लियर फोर्स। कौन सा फोर्स लग रहा है, न्यूक्लियर फोर्स। अब ये जो, ये जो न्यूक्लियर फोर्स है जो कि पार्टिकल्स के बीच में इंटरेक्शन पैदा कर रहा है, कौन पार्टिकल्स के बीच में इंटरेक्शन पैदा कर रहा है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पार्टिकल्स के बीच में। इसका एग्जैक्ट, इसका एग्जैक्ट नेचर कैसा है, मतलब इसका एग्जैक्ट नेचर रिपल्सिव है, अट्रैक्टिव है, हालांकि बहुत तो इसको डेमोन्स्ट्रेट कर दिया गया है कि इसका नेचर अट्रैक्टिव होता है। एग्जैक्ट एकदम इसका नेचर को सही सही बताना इंपॉसिबल है, मतलब कि इसके अंदर क्या चीज़ हो रहा है वो, मतलब कि कैसे इंट्रैक्शन हो रहा है, जो न्यूट्रॉन प्रोटॉन है उसके बीच में आपस में इंट्रैक्शन कैसे हो रहा है, उसको एग्जैक्टली एकदम प्रिडिक्ट करना इंपॉसिबल है। इसीलिए उसको एग्जैक्टली प्रिडिक्ट करना इंपॉसिबल है, इसलिए जो nuclear model होता है उसको एग्जैक्टली मतलब कि सही बोल देना कि कौन सा nuclear model सही होगा वो बोलना गलत है, है ना। मतलब कि वो अगर हम लोग निकाल भी रहे हैं तो बेवकूफ़ बना रहे हैं, ठीक है। तो बहुत सारा ऐसा मतलब कि आया है थ्योरीज, है ना। यहाँ पर हम लिखते हैं <clears throat> many theories, यहाँ लिखते हैं हम many theories gave explanation, explanation about the inter nucleon interaction. मतलब जो न्यूक्लियॉन्स होते, अब न्यूक्लियॉन का मतलब क्या होता है, ये न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को मिला के ही क्या बोलते हैं, न्यूक्लियॉन्स। तो न्यूक्लियॉन्स के बीच में एग्जैक्टली कैसा इंटरेक्शन है, many theories gave explanation about the inter nucleon interaction, interaction but none of them, none of them, none of them were, मतलब ये जितना भी थ्योरीज आया है जो कि एक्सप्लेन कर रहा है कि न्यूक्लियॉन न्यूक्लियॉन के बीच में, या ऐसा बोलिए न्यूट्रॉन प्रोटॉन के बीच में, न्यूट्रॉन प्रोटॉन के बीच में और, और प्रोटॉन न्यूट्रॉन ये सब के बीच में कैसा फोर्स लगता है, उसका एग्जैक्ट नेचर को जज आज तक कोई थ्योरी 100% नहीं कर पाया है। Many theories gave explanation about the internucleon interaction but none of them were, none of them were able to explain fully, able to explain completely. मतलब कंप्लीटली इनमें से कोई भी ऐसा थ्योरी नहीं था जो कि एक्सप्लेन कर पा रहा था कि असल में क्या होता है, असल में कैसा इंटरेक्शन होता है, उसको कोई नहीं एक्सप्लेन कर पा रहा था। तीसरा, तीसरा चीज, तीसरा पॉइंट आपको और दिल दहला देने वाला होगा। अगर हम लोग ये चीज प्रेडिक्ट कर भी लेते हैं कि अंदर में किस टाइप का इंटरेक्शन होगा, मान लीजिए यहाँ पर 100% प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहा है ना, मान लीजिए प्रिडिक्ट कर लेते हैं कि ये जो न्यूक्लियॉन्स होगा उसके बीच में अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा होगा, मान लीजिए प्रिडिक्ट हो गया, फिर भी ये चीज़ असंभव है कि आखिर न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर कैसा होगा उसको जस्टिफाई करना। अरे क्योंकि न्यूट्रॉन प्रोटॉन कैसे इंटरेक्ट कर रहा है उसी से डिसाइड होगा ना वो लोग कि शेल में रह रहा है कि क्या चीज़ में रह रहा है, ठीक है। तो एटम के अंदर ये चीज़ हम लोग को पता है कि यहाँ पर हम लोग लिखते हैं if the, ये जो आपको अब हम बताएं ना कि जो इंटर न्यूक्लियॉन इंटरेक्शन है, है ना, इंटरेक्शन का spelling sir, spelling sir I N T E R interaction, interaction, हाँ, if the inter, inter nuclear इंट्रैक्शन, अगर जो इंटरन्यूक्लियर इंट्रैक्शन है इज 100% प्रिडिक्टेड, मान लीजिए hundred percent, hundred percent, predicted, hundred percent मान लीजिए प्रिडिक्ट कर लिए, 100% प्रिडिक्टेड करेक्टली। मान लीजिए कि कभी 100 कोई थ्योरी ऐसा आया जो कि पूरा 100% समझा दिया कि न्यूक्लियॉन, न्यूक्लियॉन्स के बीच में कैसे फोर्स लग रहा होगा, मतलब न्यूट्रॉन प्रोटॉन कैसे एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहा होगा न्यूक्लियस में। मान लीजिए कोई थ्योरी आता है और ये बता देता है, उसके बावजूद but then also, but then also it is, अरे भाई वो लोग मतलब देखिए इंटरेक्शन से न्यूक्लियस का शेप कैसा होगा उसको जस्टिफाई करने का क्या मतलब है, मतलब वो लोग आपस में कैसे इंटरेक्ट कर रहा होगा उसी से ना हमको ये बात मालूम चलेगा कि जो, अ, न्यूक्लियस के अंदर जो शेल है वो आपस में कैसा होगा, गोल गोल शेल होगा, सर्कुलर होगा, एलिप्टिकल होगा, कि कैसा शेल होगा, कि इलेक्ट्रॉन का जैसे शेल होता है वैसा शेल होगा। तो उसको हम लोग तभी प्रिडिक्ट कर पाएँगे जब उन लोग के बीच का इंटरेक्शन को जज कर पाएँगे। लेकिन यहाँ पर हम क्या लिख रहे हैं, if inter nuclear interaction is 100% predicted correctly but then also it is impossible, it is impossible to determine, to determine the structure of nucleus, structure of nucleus. तब भी हम लोग न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर को 100% जस्टिफाई नहीं कर सकते हैं। रीजन उसका बहुत सिंपल है, क्यों नहीं जस्टिफाई कर सकते हैं? Reason is very simple. Simple reason ये है कि जो न्यूक्लियस है ना उसके, उसको देखिए, देखिए जब भी हम लोग न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर को जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं तो स्ट्रॉ-, स्क्रॉडिंगर वेव इक्वेशन जो होता है उसको सॉल्व करके करने की कोशिश करते हैं। अब आपको पता है कि जो न्यूक्लियस होता है बहुत छोटा जगह होता है, और अगर हम लोग यूरेनियम का ही एग्जाम्पल लें तो उसके अंदर 235, 235 उसके अंदर ये है, अ, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का कॉम्बिनेशन। तो उतना सारा मेनी पार्टिकल सिस्टम, मतलब उतना सारा न्यूट्रॉन प्रोटॉन जो है न्यूक्लियस के अंदर, उसको उतना सारा लोगों का हम स्क्रॉडिंगर वेव इक्वेशन उतना मेनी पार्टिकल सिस्टम के लिए स्क्रॉ-, स्क्रॉडिंगर वेव इक्वेशन सॉल्व-, सॉल्वेबल नहीं होता है। तो इसलिए हम लोग 100% जो स्ट्रक्चर कैसा है न्यूक्लियस का उसको कभी प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, इम्पॉसिबल है, ठीक है। तो because, इसका रीजन क्या है, because Schrodinger, Schrodinger, Schrodinger wave equation, Schrodinger wave equation is not solvable, is not solvable. अब स्क्रॉडिंगर वेव इक्वेशन को सॉल्व करके, सॉल्व जहां हो जाता है तो उसका हम लोग जो स्ट्रक्चर है, जो भी आपका, अ, टाइनी पार्टिकल है, जो भी आपका एक, अ, मतलब कि जैसे न्यूक्लियस के जैसे जो छोटा स्ट्रक्चर है उसका शेप साइज कैसा होगा उसको हम लोग प्रिडिक्ट कर सकते हैं। Because Schrodinger wave equation is not solvable for many particle system, many particle system, many particle system का मतलब क्या है कि न्यूक्लियस के अंदर बहुत सारा न्यूट्रॉन प्रोटॉन है, तो मेनी पार्टिकल सिस्टम हुआ, solvable for many particle system, न्यूक्लियस के अंदर ढेर सारा न्यूट्रॉन प्रोटॉन होता है ना, इसीलिए। तो ये बहुत सारा रीजन हो गया जिससे हम लोग ये कंक्लूड कर सकते हैं कि न्यूक्लियस का जो स्ट्रक्चर है न्यूक्लियस का कैसा, कि जो न्यूक्लियस के अंदर जो मतलब शेल्स होता है न्यूक्लियस के अंदर या फिर न्यूक्लियस के अंदर न्यूट्रॉन प्रोटॉन किस तरीके से रहता है, उसको हंड्रेड परसेंट प्रेडिक्ट करना इंपॉसिबल है। इसलिए हम लोग ये तीन थ्योरी पढ़ते हैं न्यूक्लियस का, nuclear model का, लेकिन तीनों में से कोई चीज़ कंफर्म नहीं है, क्योंकि आपको बता दिए दो रीज़न बताए हैं, एक ये यहाँ लिखा हुआ है रीज़न, एक यहाँ लिखा हुआ है कि बहुत सारा थ्योरी दे रहा है बट उसका नेचर नहीं जस्टिफाई कर पा रहे। क्या नेचर का, कि इंटर इंटरेक्शन कैसा होगा पार्टिकल्स के बीच में, और इंटरेक्शन अगर मालूम कर भी लेते हैं तो भी ये चीज़ पता करना बहुत मुश्किल है कि कैसे आखिर मतलब, अ, शेल स्ट्रक्चर होगा न्यूक्लियस का, तो बहुत मुश्किल है। लेकिन अगर आप बात करें एटम का, है ना, but in case of atom, atom का बात करें, in case of atom, but in case of atom the nature of force between, atom का जो शेल होता है, but in case of atom shells, in case of atom, atom का जो मॉडल होता है जिसमें शेल्स होता है, the nature of force between electron is electromagnetic. आपको पता है ना इलेक्ट्रॉन्स के बीच में जो फोर्स लगता है वो कैसा लगता है, अ, शेल में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है ना, मतलब नेचर नोन है। But in case of atom, atom the nature of force between electron is electromagnetic, मतलब नेचर नोन है, है ना। So the structure of atom, so the structure of atom is justified. जो एटम का स्ट्रक्चर है उसमें शेल्स होता होगा, ये जस्टिफाइड है। लेकिन आखिर जो आपका न्यूक्लियस है उसके अंदर शेल कैसे रहता होगा, नहीं रहता होगा, ये चीज़ जस्टिफाइड करना बहुत मुश्किल है। यहाँ तक उम्मीद करते हैं आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आया होगा। भाई देखिए नोट्स तो आपको डाउनलोड करना है, ठीक है वो बात, लेकिन आपको खुद भी लिखना है, ठीक है, इतना आलसी नहीं बनना है कि नोट्स मतलब सिर्फ नोट्स डाउनलोड करके, और ठीक है डाउनलोड करके रखना है बट लिखना भी है उसको, छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो एग्जैक्ट प्रिडिक्ट कर पाना एकदम कभी भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। एग्जैक्ट प्रिडिक्ट करना कि न्यूक्लियस का शेप कैसा होगा, इसको एकदम पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अब बहुत लोग यहाँ पर आ, इससे घबरा रहा होगा कि सर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक क्या लिख दिए। अरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का मतलब होता है जिसके अंदर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स दोनों आता है। तो इलेक्ट्रॉन्स के अंदर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है ना शेल के, शेल में, तो वही हम कह रहे हैं कि उन लोग के बीच में कौन सा फोर्स लग रहा है वो सब सब मालूम है। और ये जो आपको आप पढ़े होंगे क्वांटम फिजिक्स, क्वांटम फिजिक्स तो बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, बट क्वांटम फिजिक्स भी इस बात का सबूत देता है कि जो इलेक्ट्रॉन्स होता है वो कैसे मतलब कि शेल्स में रिवॉल्व करता होगा आपस में, ठीक है। तो इसीलिए मतलब इलेक्ट्रॉन को हम लोग एक्सेप्ट कर लिए कि हाँ भाई वो शेल में ही घूमता है, इस बात में तो उतना डाउट नहीं है, ठीक है। तो मतलब कि एटम के लिए सब ठीक बात है, लेकिन इसके लिए प्रेडिक्ट कर पाना न्यूक्लियस के लिए बहुत मुश्किल है। उसका हम दो आपको कारण तभी से बता रहे हैं। पहला कारण ये है कि अगर आप जाएँ थोड़ा सा लॉजिकली, तो पहला कारण ये है कि कोई भी ऐसा थ्योरी नहीं है जो अभी तक हमको ये एक्सप्लेन कर पा रहा है कि न्यूट्रॉन प्रोटॉन के बीच में जो फोर्सेज लग रहा है, आपको पता है कि न्यूक्लियर फोर्स लगता है जो कि जबरदस्ती प्रोटॉन न्यूट्रॉन को जोड़ के रखता है, वो फोर्स का जो नेचर है, मतलब इंट्रैक्शन वाला नेचर है, वो अट्रैक्टिव है रिपल्सिव है, ये तो मालूम चला है कि अट्रैक्टिव भी होता है और कभी कभी रिपल्सिव भी होता है, ये बात पता है।
लेकिन एग्जैक्टली कितना है उसको भी हम लोग सिर्फ प्रिडिक्शन ही लगा सकते हैं, हंड्रेड परसेंट कंफर्म नहीं कर सकते कि जो न्यूक्लियर फोर्स है वो उन लोग को कैसे मतलब जोड़ के रख रहा है आपस में। और न्यूक्लियस बहुत छोटे जगह में है, इसलिए हम लोग जो भी करेंगे उसको प्रिडिक्शन ही उसका लगा सकते हैं, हंड्रेड परसेंट उसका दावा नहीं कर सकते हैं। तो प्रिडिक्शन ही ज़्यादातर हम लोग न्यूक्लियस के लिए करते हैं। और ये जो आप तीन टाइप का मॉडल सुने हैं अभी मेरा मुंह से, कौन कौन सा तीन मॉडल होता है, कौन कौन सा तीन मॉडल होता है न्यूक्लियस का? एक होता है आपका, अ, लिक्विड ड्रॉप मॉडल, और दूसरा कौन सा होता है, लिक्विड ड्रॉप मॉडल के साथ साथ होता है आपका, हम्म, दूसरा वाला होता है आपका फर्मी गैस मॉडल, और तीसरा जो होता है, तीसरा मॉडल जो होता है वो होता है शेल मॉडल, ठीक है, शेल मॉडल ऑफ न्यूक्लियस। तो ये सारा मॉडल्स में से कौन सा मॉडल को आप ज़्यादा सही मानिएगा, कौन सा मॉडल को आप इन तीनों में से ज़्यादा सही मानिएगा? चलिए आपके ऊपर ऑप्शन दिए, बताइए कौन सा मॉडल ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो उसका आंसर ये है कि जो मॉडल ज़्यादा एक्सपेरिमेंटल, एक्सपेरिमेंटल, ज़्यादा एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट के साथ बाहर आएगा, प्रिडिक्शन कम और एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट के साथ जो ज़्यादा आएगा, उस मॉडल को हम लोग ज़्यादा एक्सेप्ट, एक्सपेक्ट करेंगे। हम यहाँ पर लिख देते हैं एक्सपेरिमेंटल जो है, एक्सपेरिमेंटल, एक्सपेरिमेंटल है ना, एक्सपेरिमेंटल डेटा को हम लोग ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे ओवर, ओवर क्या चीज़ हम लोग प्रिडिक्शंस, प्रिडिक्शंस पे जो मॉडल काम करेगा उसको इतना एक्सेप्ट करने का हम लोग नहीं कोशिश करेंगे। हम लोग ज़्यादा किस पे चलेंगे, एक्सपेरिमेंटल जगह पे ज़्यादा चलेंगे एज कंपेयर टू प्रिडिक्शंस, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर लिखते हैं <clears throat> the three models of nucleus, the three models of nucleus, nucleus है ना, tried to explain, try to explain the structure of nucleus, structure of nucleus मतलब कि न्यूक्लियस के अंदर कैसे न्यूट्रॉन प्रोटॉन रहता होगा, structure of nucleus with some assumptions, कुछ एजम्पशंस लेके ही वो लोग काम किया है। मतलब आप हर मॉडल में, चाहे आप तीनों में से कोई भी मॉडल देख लीजिए, हर मॉडल में आपको कुछ ना कुछ एजम्पशंस मिलेगा, ठीक है। आप तीनों में से बेस्ट कौन सा होगा, ये जो आपका स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियस को डिटरमाइन कर रहा है, तीनों में तीन कौन कौन सा मॉडल है, एक है आपका लिक्विड ड्रॉप मॉडल, और एक दूसरा कौन सा है आपका, अभी बताए थे हम, तीसरा एक और मॉडल है, हम्म, आपको पता है फर्मी गैस मॉडल, और तीसरा एक और है आपको पता है, तीसरा कौन सा मॉडल होता है, तीसरा होता है शेल मॉडल ऑफ न्यूक्लियस। तो ये तीनों मॉडल में से है ना, ये तीनों मॉडल्स में हम क्या देखेंगे है ना, that model will be given more preference, किसको ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे, will be given more preference, more preference, more preference which goes more through experimental results. जो ज़्यादा एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स के बेसिस पे सब चीज़ बताएगा उस मॉडल के तरफ हम ज़्यादा भागेंगे। तो आज तो थ्योरी थ्योरी हुआ है ना, थ्योरी थ्योरी भी इंपॉर्टेंट है यार, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ये सारा हम लोग कंक्लूजन किया। यहाँ पर देखिए हम बता भी दिए हैं कि experimental result is more important as compare to the predictions, ठीक। तो ये इंट्रोडक्शन हुआ, आपको उम्मीद करते हैं इंट्रोडक्शन आपको मजा आया होगा। थोड़ा थोड़ा हम आपको कोशिश किए कि डेप्थ में भी ले जाने का, और आप जा करके, अ, टेलीग्राम चैनल में जा करके आप इसका नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा यूज़फुल कौन सा मॉडल होगा आपको क्लियर है एकदम। कहीं पर कोई डाउट हो, कुछ भी हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, ठीक है। तो यह जो जो पूरा था आपको उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। अब रात हो गया गाइज, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे। ओके गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धमाकेदार के साथ, लिक्विड ड्रॉप मॉडल के साथ। Okay, bye bye, thank you, bye.